सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक और नुस्खे के बारे में बताने वाले हैं, एक और आयुर्वेदिक योग के बारे में बताएंगे जो वज़न तो बढ़ाता ही है, साथ ही साथ ये आपकी कई सारी रोगों को भी दूर करता है। ये वज़न को बढ़ा करके मसल्स को डेवलप करता है और साथ ही साथ ये आपके धातु से संबंधित जो रोग होते हैं उनको भी दूर करता है। आज हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, वीडियो को पूरा देखें। जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग आजकल सप्लीमेंट पर ज़्यादा जोर देते हैं, जिसको खाने के बाद जो है अपने शरीर का वह बहुत ही नुकसान करते हैं। क्योंकि सप्लीमेंट जब तक खाते हैं तब तक तो आपको लगता है कि बहुत अच्छा फ़ायदा हो रहा है, लेकिन जैसे ही सप्लीमेंट को छोड़ते हैं तो आपको कई सारे रोग या कमजोरी आपको दिखने लगती है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इस नुस्खे के बारे में। ये जो नुस्खा है इसमें जो औषधियाँ हमने इस्तेमाल की है ये आप देख सकते हैं, ये बहमन है, बहमन सफ़ेद। ये बहमन हमें जो लेनी होती है 100 ग्राम लेनी होती है। तो आप अभी देख रहे हैं ये बिदारी कंद है। बिदारी कंद हमें साफ लेना होता है। इसका वज़न जो है बिदारी कंद का 300 ग्राम है। ये बहमन लाल है, बहमन लाल भी हमने 100 ग्राम ली है। इसके अलावा इसमें हमने लिया है सितावर। सितावर भी इसमें 100 ग्राम है। आप देख सकते हैं सितावर अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। सितावर के बाद हमने इसमें लिया है छोटी इलायची। छोटी इलायची इसमें 5 ग्राम है। इसके अलावा मखाना इसमें 300 ग्राम है। इसमें जगह थोड़ी थी तो इस वजह से हमने थोड़ा रख कर दिखाया हुआ है। इसका जो मखाने का वज़न है ये 300 ग्राम है। इसके अलावा इसमें इस्तेमाल है सिंगाड़े की गिरी। सिंगाड़े की गिरी का वज़न 150 ग्राम है। इन सभी को आप नोट कर लीजिएगा। और गोंद कतीरा इसमें 100 ग्राम लिया गया है। इसके अलावा इसमें हम वंग भस्म 10 ग्राम और अभ्रक भस्म 10 ग्राम और मिलाएंगे। ये हम तब मिलाएंगे जब इन सब का पाउडर तैयार हो जाए। तो दोस्तों चलिए अब जान लेते हैं इस योग के फ़ायदे के बारे में। ये किन किन रोगों में काम करेगा और आप इसको किस तरह से बनाएंगे। तो इस औषधि का जो प्रयोग है वो 5 से 10 ग्राम तक रोज़ाना सुबह और शाम दूध के साथ करना होता है। इसमें आप बराबर मिश्री और मिलाइए, या तो आप दूध के साथ मिश्री मिला करके ले सकते हैं या इसमें इसी के बराबर की मिश्री मिला करके इसका पाउडर कर सकते हैं। तो इन सब का पाउडर करके जो है आपको ये सुबह शाम लेना है दो दो चम्मच, यानी पाँच से दस ग्राम तक आप इसको ले सकते हैं। इसके इस्तेमाल से आपका वज़न तो बढ़ेगा ही। जो लोग जिम ज्वाइन करते हैं या जिम में जाते हैं और उनको लगता है कि सप्लीमेंट खाना ज़रूरी ही है और उसके नुकसान से भी डरते हैं, तो वह इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हर्बल प्रोटीन पाउडर है जो कि आपकी सभी शारीरिक कमजोरी को दूर करके मसल्स को डेवलप करेगा और साथ ही साथ आपके जो धातु से संबंधित विकार होते हैं उनको भी दूर करेगा, धातु को पुष्ट करता है। इसके अलावा ये वीर्य विकार में भी बहुत अच्छा काम करता है। इस औषधि का इस्तेमाल अगर आप लगातार करते हैं तो यह स्त्री और पुरुष दोनों ही इसका समान रूप से इस्तेमाल कर सकते हैं। स्त्रियों में यह वजन बढ़ाने के साथ साथ यह जो कमर कटना जैसी समस्या होती है या लिक्योरिया जैसी जो समस्या होती है उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा स्त्री का दूध बढ़ाने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ यह माहवारी ज़्यादा आना या सफ़ेद पानी ज़्यादा गिरना स्त्रियों में, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। पुरुषों में जो इसका इस्तेमाल है वह वजन को तो ये बढ़ाता ही है, इसके अलावा दांत गिरना, स्वपन दोष जैसे अनेकों रोगों को भी ये दूर करता है। यह एक बहुत ही अच्छी और हर्बल प्रोटीन पाउडर की तरह आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और ये बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। लगातार अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और इस हर्बल प्रोटीन पाउडर से जब आपका वज़न बढ़ेगा तो ऐसा भी नहीं होता कि इसको छोड़ने के बाद आपकी जो वज़न जो वज़न है वो दोबारा से गिर जाएगा या आप पहले से ख़राब हो जाएंगे। इस तरह से भी इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और एक बात और भी है, ये जो वज़न बढ़ाता है ये इस तरह से वज़न फैट नहीं बढ़ाता, ये आपकी मसल्स को डेवलप करता है। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और यह बहुत ही प्रभावशाली और अनुभूत नुस्खा है जो आप अपने घर पर बना करके इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इसको बना बनाया लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके इस औषधि को तैयार किया हुआ मंगा सकते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके या टेलीग्राम के माध्यम से भी इसी नंबर पर संपर्क करके किसी भी आयुर्वेदिक औषधि या इस नुस्खे को मंगवा सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं इसको बनाने का तरीका। तो दोस्तों, सबसे पहले इन सभी औषधियों को अलग-अलग करके अच्छे से पाउडर कर लीजिए। सबको बारीक पाउडर करने के बाद आप इसको मोमजस्ते या मिक्सी दोनों में ही किसी भी तरह से कर सकते हैं। बारीक पाउडर करने के बाद इन सबको एक जगह मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके किसी अच्छे से सूखे बर्तन में रख लीजिए जिसमें अंदर हवा ना जाए। तो आपका ये प्रोटीन पाउडर तैयार हो चुका है, अब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यह थी जानकारी वज़न बढ़ाना वाले एक नुस्खे के बारे में जो आपकी कई सारे रोगों को भी दूर करता है।
आज के लिए इतना ही। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वे भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। ऐसे ही और जानकारी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।